अलर्ष्टिवी के फैंटेसिस और बेकाबु के आने वाले एपिसोद में होने वाला है बड़ा धामा का जब रक्सस रानफ और पड़ी बेला अलग होने वाली है बेला रानफ के घर से निकल कर जाने वाली है उसके साथ ही फिर से बेला के फियन से कामबेख होने वाला है तो आई ये वीडियो को शुरू करते हैं बेकाबू के आने वाले धामा के डर एपिसोट में हमें देखने को मिलेगा जो बेला का जो फियंसे है वो फिर से बेकाबू में धामा के डर एंटरी कारने वाले है यानि रानफ और बेला की जिन्देगी में फिर से वो आने वाला है उसके बड़ हमें देखने को मिलेगा जो यामिनी है वो कहेंगे सबसे इस घर में बेला रहेंगी या से मेरे होंगा तो उसके बड़ हमें देखने को मिला जो रानाफ बोलते हैं बेला को घर से निकल जाने के उसके बड़ हमें देखने को मिला जो बेला है वो घर से निकल कर सली जाती है लेकिन उसका जो बदला है वो अधुरा रहे गया है तो आने बल एपिसोट में हमें फिर से तक्रार देखने को मिलेगा बेला और रान आफ का उसके साथ ही उस परी का रास बेख खुलने बाला है जिसने एसोट को मारा था तो बेका बुक के आपको एपिसोट को देखने के लिए अप कितना ज़रा एक्साइड़ है कॉमेंस में मत भूलेगा जापर बेका बुक के बिटे एपिसोट में हमें देखने को मिला था रानफ और बेला के बिस एक महा यूट होता है लेकिन जो फाइट सीन है वो थोड़ा से फानी लेकिन रुमेंटिक लगा उसके बड़ हमें देखने को मिला जो पाताली है वो बार करती है बेला पर और बेला नीसे गिर जाती है रानफ मदद करती है बेला की और हमें पता सलती है कि पातली को पहले से ही पता थी जो बेला है वो आसलित में कोई साधान लड़की नहीं है वो पड़ी है और वो ही रासपरी देफले का है उसके बड़ हमें देखने को मिला जो रानफ है वो लेकर सला आता है बेला को घर उसके बड़ अतित के कई रास हमें देखने को मिला उस रास में हमें पता सला जो एस्वत है और जो बालका है उसके पास जाती है पाताली और पाताली को पता सलती है कि एक रासपरी ने मारा है प्रथम को जो पताली है उसको वो रासपरी से मिलना था और रासपरी के खुन से ही उसे वो आसी अस्टर भी पाना था उसके बार हमें देखने को मिला जो बेला है वो घर से निकल जाती है रानफ के जीबन से भी निकल कर सलिज आती है आपको कैसा लगा कोमेंट से मताना मत भूलेगा और आने बले एपिसोट को देखने के लिए आप कितना जड़ा एक्साइटेड है बो भी आप कोमेंट से मताना मत भूलेगा